जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज अपनी एक क्लास होती है तो सभी लोग आ जाइएगा, जुड़ जाइएगा। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, भारतेंदु युगीन साहित्य से संबंधित अपन पढ़ रहे हैं यहाँ पर। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक काल की समय सीमा मानी जाती है, कब से कब तक मानी जाती है, ये आपको बताने। क्वेश्चन नंबर एक है और एक में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर बताइए। भारतेंदु काल की जो समय सीमा मानी जाती है वह कब से कब तक मानी जाती है, ये आपके यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं। तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या आ रहा है, सभी लोग यहाँ पर बता रहे हैं कि विकल्प नंबर एक जो है वह आप सभी का सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक 1850 से आज तक आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। प्रेम सागर के रचनाकार कौन माने जाते हैं? सदल मिश्र हैं, लल्लू जी लाल हैं, रामप्रसाद निरंजनी हैं, श्रद्धा राम फुल्लौरी हैं। तो क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। <coughs> क्वेश्चन नंबर दो आपसे यहाँ पर पूछा गया है और दो में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? शिल्पा जी, लवली ठाकुर जी, दीपक जी, प्रमोद जी, प्रेम सागर के रचनाकार मानी जाती हैं कौन? तो आप सभी का सही आंसर है लल्लू जी लाल। लल्लू जी लाल की रचना मानी जाती है प्रेम सागर। आपका विकल्प नंबर दो जो है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। भाषा योग वासिष्ठ के रचनाकार कौन माने जाते हैं? क्वेश्चन नंबर तीन आपके लिए बताना है। राम प्रसाद निरंजनी है, लल्लू जी लाल है, सदल मिश्र है, नवीन चंद्र जैन है, सॉरी नवीन चंद्र हैं। तो आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा सभी लोग। और आप सभी का यहाँ पर <coughs> सही आंसर है भाषा योग वशिष्ठ के रचनाकार माने जाते हैं कौन? तीन में आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर आ रहा है राम प्रसाद निरंजनी। राम प्रसाद निरंजनी विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। सत्यार्थ प्रकाश जो है किस भाषा में <coughs> दयानंद सरस्वती जी ने लिखा है? सत्यार्थ प्रकाश बताइएगा, सभी लोग चयन कीजिएगा। हाँ, लाइव क्लास चल रही मंजू जी, रोज होती है अपनी ये क्लास। सत्यार्थ प्रकाश किस भाषा में दयानंद सरस्वती ने लिखा है? दयानंद सरस्वती की रचना मानी जाती है सत्यार्थ प्रकाश। ये गुजराती में, अवधी में, हिंदी में, संस्कृत में। तो आपका यहाँ पर सही आंसर आ रहा है चार में विकल्प नंबर क्या आ रहा है सही आंसर? विकल्प नंबर तीन आपका सही आंसर होगा। हिंदी आपका यहाँ पर सही आंसर है। हिंदी आपका सी वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा माना जाता है?
क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पांच पूछा गया, हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा माना जाता है? प्रेमा है, त्यागपत्र है, गोदान है, परीक्षा गुरु है। ये चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। इन चार विकल्पों में से आपको चयन करना है। तो आप सभी का यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पाँच में सही आंसर आ रहा है, हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा माना जाता है? पाँच में आपका विकल्प नंबर चार सही आंसर है, परीक्षा गुरु। परीक्षा गुरु, परीक्षा कहाँ पर होगी? निवास पर होगी। तो ये जो है परीक्षा कहाँ पर होगी? निवास। निवास से क्या हो जाएगा? श्रीनिवास दास का माना जाता है परीक्षा गुरु उपन्यास जो हिंदी का प्रथम। भाग्यवती नामक उपन्यास की रचयिता कौन मानी जाती हैं? अनिल जी, बाबना जी, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, भाग्यवती बताने। क्वेश्चन नंबर छह है, ईश्वर दास है, जैनेन्द्र है, श्रद्धाराम फिल्लौरी है या फिर राजेंद्र बाला है। क्वेश्चन नंबर छह आपसे यहाँ पर पूछा गया है और छह में आप सभी का सही आंसर आ रहा है विकल्प नंबर आपका तीन सही आंसर होगा, श्रद्धाराम फिल्लौरी जो है वह आपका सही आंसर होंगे यहाँ पर। उन्हीं का माना जाता है श्रद्धाराम फिल्लौरी का भाग्यवती नामक उपन्यास के रचयिता माने जाते हैं स्वतंत्र गुप्त जी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, प्रजा हितैषी नामक पत्र कहाँ से निकलता था? ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सात में कानपुर से, आगरा से, कलकत्ता से, इलाहाबाद से। सात में आपको चयन करना है, प्रजा हितैषी नामक जो पत्र था ये कहाँ से निकलता था, ये आपको चयन करना है सभी के लिए। तो आप सभी का यहाँ पर साथ में सही आंसर आ रहा है, ये निकलता था आगरा से। कहाँ से? आगरा। आपका यहाँ पर विकल्प नंबर दो जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, जो कि सभी लोगों ने सही आंसर चयन किया है। ज्ञान प्रदायिनी पत्रिका का प्रकाशन करने वाले थे कौन थे बताइएगा, चयन कीजिएगा। भारतेंदु थे, प्रताप नारायण मिश्र थे, नवीन चंद्र थे, अज्ञेय थे। आठ में आपको चयन करना है, ज्ञान प्रदायिनी पत्रिका का प्रकाशन करने वाले कौन थे? तो आठ में आप सभी का सही आंसर आ रहा है विकल्प नंबर तीन आपका सही आंसर होगा, नवीन चंद्र आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर तीन जिन्होंने भी चयन किया है नवीन चंद्र, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। सी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। मुकेश जी बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर दस नौ पूछा गया है, सितारे हिंद किस लेखक का उपनाम था? सितारे हिंद किस लेखक का उपनाम था? राजा शिव प्रसाद, राजा लक्ष्मण सिंह, हरिश्चंद्र या फिर प्रेमचंद्र। क्वेश्चन नंबर नौ आपसे पूछा गया है, नौ में आपको चयन करना है, तो नौ में आपका क्या होगा सही आंसर? सितारे हिंद किस लेखक का उपनाम था? तो आप सभी का सही आंसर है राजा शिव प्रसाद। राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, इस प्रकार इनका जो है पूरा नाम माना जाता है।
नासिकेतोपाख्यान किन की रचना मानी जाती है? क्वेश्चन नंबर दस में बताना इंसा अल्लाह खां, रामप्रसाद निरंजनी, बनारसी दास जैन या फिर यहाँ पर सदल मिश्र हैं। दस में आपको चयन करना है। दस का सही क्या होगा? सही आंसर नासिकेतोपाख्यान। और सदल मिश्र जिन्होंने भी डी वाला विकल्प चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, उदय भान चरित्र के रचनाकार कौन माने जाते हैं? ग्यारह में आपको बताना है इंसा अल्लाह खां है, सदल मिश्र है, रामचंद्र शुक्ल हैं या फिर यहाँ पर भगवत भगवान दीन है। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपसे यहाँ पर पूछा गया, उदय भान चरित्र के रचयिता पूछा गया है और ग्यारह में आपका यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि उदय भान चरित इंसा अल्लाह खां की रचना मानी जाती है। ये इंसा अल्लाह खां की रचित रचना मानी जाती है, जो कि सभी लोगों ने यहाँ पर विकल्प नंबर एक बताया है। भारतेंदु युग का साहित्य व्यापक स्तर पर गदर से प्रभावित है। ये जो है किसकी पंक्ति मानी जाती है? पंक्ति आपको बताना है, डॉक्टर नगेंद्र की पंक्ति है, रामविलास शर्मा, नामवर से है या फिर अज्ञेय की पंक्ति है। दीपक जी बहुत बढ़िया, क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा सुरेश जी। भारतेंदु युग का साहित्य व्यापक स्तर पर गदर से प्रभावित है, ये पंक्ति आपके लिए चयन करना है। ये पंक्ति मानी जाती है किनकी? बारह में आपका दो सही आंसर होगा, डॉक्टर रामविलास शर्मा की पंक्ति मानी जाती है। विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो आपका सही आंसर है। भारतेंदु ने हिंदी साहित्य को एक नए मार्ग पर खड़ा किया। वे साहित्य के नए युग के प्रवर्तक थे। ये पंक्ति किसकी मानी जाती है? क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। तेरहवा क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है और तेरह में आप सभी का क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा सभी लोग। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि ये पंक्ति जो है तेरह में वह मानी जाती है रामचंद्र शुक्ल जी की। किनकी? रामचंद्र शुक्ल। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ये क्वेश्चन थोड़ी सा बड़ा है। भारतेंदु का पूर्ववर्ती काव्य साहित्य संतों की कुटिया से निकलकर राजाओं और रईसों के दरबार में पहुंच गया था। उन्होंने एक तरफ तो काव्य को फिर से भक्ति की पवित्र मंदाकिनी में स्नान कराया और दूसरी तरफ उसे दरबारीपन से निकालकर लोक जीवन के सामने आमने सामने खड़ा कर दिया। भारतेंदु के बारे में ये उक्त कथन जो दिया गया है किनका कथन माना जाता है? क्वेश्चन नंबर चौदह में आपको चयन करना है। ये चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। चौदह का सही आंसर आ रहा है। ये कथन माना जाता है किनका? विकल्प नंबर तीन आपका सही आंसर है हजारी प्रसाद द्विवेदी। सी वाला विकल्प जो है वह आपका यहाँ पर आस्था जी, कल्पना जी बिल्कुल सही आंसर चयन किया है। क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पंद्रह पूछा है, भारतेंदु युगीन साहित्य को जनवादी साहित्य किस आलोचक ने कहा है? पंद्रह में आपको चयन करना है शिवदान सिंह चौहान ने, नंद दुलारे वाजपेयी ने, नगेंद्र ने, रामविलास शर्मा ने। तो भारतेंदु युगीन साहित्य को जनवादी साहित्य के आलोचक ने कहा है। पंद्रह में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? रामविलास शर्मा आपका डी वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर है। डी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा राखी जी, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सोलह पूछा गया है कि भारतेंदु युग की समय सीमा कब से कब तक मानी जाती है? कब से कब तक मानी जाती है? 1850 से 1900, 1900 से 1920, 1920 से 1936, 1830 से 1920। तो ये आपके यहाँ पर विकल्प दिए गए हैं। भारतेंदु युग की समय सीमा आपको 16 में बताना है और 16 में आप सभी लोग बता रहे हैं कि 1850 से 1900 तक का जो समय माना जाता है वह भारतेंदु युग माना जाता है। तो विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। पोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? पोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना बताना है कहाँ पर हुई थी? कलकत्ता में इसकी स्थापना हुई थी। किस वर्ष हुई थी बताइएगा, चयन कीजिएगा। उन्नीस सौ ईस्वी में, अठारह सौ ईस्वी में, अठारह सौ पचास में, अठारह सौ सतासी में। तो आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि पोर्ट विलियम कॉलेज जो है इसकी स्थापना हुई थी 1800 ईस्वी में। अगर पूछा जाए कहाँ पर हुई थी तो कलकत्ता आपका यहाँ पर सही आंसर है, कलकत्ता में हुई थी। आगरा में स्कूल बुक सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? आगरा में बताना है। अठारहवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आपका सही आंसर है 1833 में, अठारह सौ चौवन में, 1850 में, 1800 या फिर 1900 में। आगरा में स्कूल बुक सोसाइटी जो है इसकी स्थापना हुई थी, कब हुई थी? 1833 आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, यानी कि ये जो है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। हिंदी का पहला समाचार पत्र कौन सा था? देखिएगा हिंदी का पूछा गया है, हिंदी का पहला समाचार पत्र पूछा है समालोचक, वाणी, उदंत मार्तंड, माधुरी। तो उन्नीस में आप सभी का सही आंसर आ रहा है उदंत मार्तंड। कौन सा था? उदंत मार्तंड, सी वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा।
बिल्कुल सही, सभी लोगों ने असाद खान जी सही आंसर चयन किया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, उदंत मार्तंड समाचार पत्र के संपादक कौन थे? राजा राम मोहन राय थे, राजा लक्ष्मण सिंह थे, अज्ञेय थे या फिर पंडित जुगल किशोर थे? क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, ये आपसे पूछा गया है। उदंत मार्तंड जो समाचार पत्र है इसके संपादक कौन थे? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है पंडित जुगल किशोर। आपका डी वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बीस में डी वाला विकल्प आपका सही आंसर है, जुगल किशोर आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है देखिएगा, वेदांत सूत्र का हिंदी गद्य में किसने अनुवाद प्रकाशित कराया? इक्कीस में आपके लिए चयन करना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, सभी लोग चयन करते जाइएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। वेदांत सूत्र का हिंदी गद्य में किसने अनुवाद प्रकाशित कराया? भारतेंदु ने, राजा राम मोहन राय ने, दयानंद सरस्वती ने, अज्ञेय ने। ये चार विकल्प दिए गए हैं। इक्कीसवां क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है और इक्कीस में आपका राजा राम मोहन राय आपका विकल्प नंबर बी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो आपका सही आंसर होगा। हाँ बहुत बढ़िया, क्या होगा सही आंसर? चयन कीजिएगा सभी लोग। महत्वपूर्ण क्वेश्चन, हिंदी का पहला समाचार पत्र जो है ये कहाँ से निकला? दिल्ली से, कानपुर से, कलकत्ता से, आगरा से। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है बाईस में ये निकला कहाँ से? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कलकत्ता से। कहाँ से? कलकत्ता से, यानी कि विकल्प नंबर आपका जो सी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हिंदी भाषा का प्रथम समाचार पत्र कब निकला? हिंदी भाषा का पूछा गया है 1840 ईस्वी में, 1826 में, 1830 में या फिर 1900 ईस्वी में। सही आंसर बताइएगा। हिंदी भाषा का प्रथम समाचार पत्र बताना है कब निकला। तेईसवां क्वेश्चन है, तेईस में आप सभी का सही आंसर आ रहा है सुमित जी, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? 1826 आपका यहाँ पर सही आंसर है, 1826 आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, निम्न में से कौन से लेखक संस्कृत निष्ठ हिंदी के समर्थक थे? वह लेखक आपको 24 में बताना है। महावीर प्रसाद द्विवेदी थे, दिनकर थे, शिव प्रसाद सिंह थे या फिर राजा लक्ष्मण सिंह थे? बताइए कौन से भाई लेखक थे जो संस्कृत निष्ठ हिंदी के समर्थक थे? तो 24 में आप सभी का सही आंसर आ रहा है, कौन थे? राजा लक्ष्मण सिंह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। राजा लक्ष्मण सिंह आपका डी वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर चार।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, गोल्ड स्मिथ की रचना हर्मिट और डिटर्जेंट विलेज का अनुवाद किन्होंने किया है? किन्होंने किया है? पच्चीसवां क्वेश्चन है। कई बार अपन ने ये जो है पढ़ चुके हैं और इस क्वेश्चन को, और आप सभी लोगों का सही आंसर है श्रीधर पाठक, भारतेंदु, राधा कृष्ण दास या फिर प्रेमघन। तो कंचन जी आप सभी का यहाँ पर 25 में एक सही आंसर होगा, यानी कि श्रीधर पाठक ने गोल्ड स्मिथ की रचना हर्मिट और डिटर्जेंट विलेज का जो है अनुवाद किया है। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। यमलोक की यात्रा निबंध निम्न में से किसका है? क्वेश्चन नंबर 26 आपसे पूछा गया है, यमलोक की यात्रा। 26 में आपको बताना है भारतेंदु, राधाचरण गोस्वामी, बालमुकुंद गुप्त या फिर दिनकर। बताइए, चयन कीजिएगा। यमलोक की यात्रा ये क्या माना जाता है? निबंध माना जाता है। किनका निबंध माना जाता है? 26 में बताना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा रीता जी, सुनैना जी। विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बी यानी कि राधाचरण गोस्वामी। राधाचरण गोस्वामी यमलोक की यात्रा ये निबंध इन्हीं का माना जाता है। विकल्प नंबर दो आप सभी का सही आंसर होगा, जो कि सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। स्वर्ग की विचार सभा निबंध किसका माना जाता है? सत्ताईसवां क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। 27 में क्या होगा सही आंसर? राधाचरण गोस्वामी, अज्ञेय, भारतेंदु हरिश्चंद्र या फिर बालकृष्ण भट्ट। 27 में चयन कीजिएगा, स्वर्ग की विचार सभा निबंध किसका माना जाता है? और 27 में आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि निबंध तो भारतेंदु जी का माना जाता है। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जन्म की बात करें तो 1850 में इनका जन्म हुआ था, 1885 में इनका निधन हो गया भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र जी का मात्र 35 वर्ष की आयु में। तप्ता संवरण नाटक के नाटककार कौन माने जाते हैं? 28 में आपको चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? तप्ता संवरण। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है श्रीनिवास दास। श्रीनिवास दास आपका सही आंसर। अपन ने याद किया था कि निवास तपता है, निवास तपता है, तो तपता से तपता संवरण और निवास से श्रीनिवास दास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। डी वाला विकल्प जो है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने सही आंसर चयन किया है। किस आलोचक ने निबंधकार प्रताप नारायण मिश्र और बालकृष्ण भट्ट को हिंदी का स्टील और एडिशन कहा है? तो देखिएगा, हिंदी का स्टील तो कहा जाता है किनको? बालकृष्ण भट्ट को। एडिशन कहा जाता है किनके लिए? प्रताप नारायण मिश्र के लिए। किन्होंने कहा है ये पूछा गया? प्रेमघन ने, रामचंद्र शुक्ल ने, नगेंद्र ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, बहुत ही महत्वपूर्ण है।
और उनतीस में आप सभी का सही आंसर आ रहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो हैं, इन्होंने प्रताप नारायण मिश्र और बालकृष्ण भट्ट को हिंदी का स्टील और एडिसन कहा है। भारतेंदु हरिश्चंद्र का पहला मौलिक नाटक कौन सा माना जाता है? पहला पूछा गया है आपसे, वैदिक हिंसा हिंसा न भवती, प्रेम योगिनी, भारत दुर्दशा या फिर नील देवी। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, तीस यहाँ पर पूछा गया है, तीस में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है भारतेंदु का जो पहला मौलिक नाटक माना जाता है वह माना जाता है वैदिक हिंसा हिंसा न भवती। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक जो है सही आंसर होगा। हाँ, प्रियंका उपाध्याय जी बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन <coughs> यहाँ पर देखिएगा, भारतेंदु के कुल नाटकों की संख्या कितनी मानी है जाती है, बताइएगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है। रामचंद्र शुक्ल जी ऐसे आलोचक थे जिन्होंने किसी को नहीं छोड़ा अपने समय में, सभी पर इन्होंने जो है आलोचना लिखी है, आलोचना की है और उनके बारे में लिखा है। तो भारतेंदु के कुल नाटकों की संख्या कितनी मानी जाती है, ये आपको चयन करना है, बीस या फिर सत्रह, पंद्रह, दस। तो इकतीस में आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि इनके नाटक माने जाते हैं कितने, सत्रह माने जाते हैं। सत्रह आपका यहाँ पर सही आंसर है। अब आपके लिए बताना है कि इनमें से मौलिक कितने हैं और अनुदित नाटक कितने हैं। निस्सहाय हिंदू उपन्यास के रचयिता बताइएगा। बत्तीसवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। बालकृष्ण भट्ट हैं, भारतेंदु हैं, जैनेन्द्र हैं या फिर राधा कृष्ण दास हैं, बताइए। चयन कीजिएगा सभी लोग। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है विजय लक्ष्मी जी, तनु जी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि निस्सहाय हिंदू उपन्यास के रचयिता कौन माने जाते हैं। तो बत्तीस में आपका सही आंसर आ रहा है कि राधा कृष्ण दास आपका सही आंसर होगा। राधा कृष्ण दास आपका विकल्प नंबर डी वाला जो है वह आपका सही आंसर होगा। कश्मीर सुषमा किनकी रचना मानी जाती है? तैतीस में आपको चयन करना है। भारतेंदु हरिश्चंद्र, राधाचरण गोस्वामी, महावीर प्रसाद द्विवेदी या फिर यहाँ पर बालकृष्ण भट्ट। कश्मीर सुषमा आपके लिए चयन करना है। तैतीस में किनकी रचना मानी जाती है और आप सभी लोगों का सही आंसर आ रहा है, क्या आ रहा है सही आंसर? विकल्प नंबर एक सही आंसर है मोहन जी, डॉक्टर नीता जी, भारतेंदु आपका सही आंसर है। भारतेंदु हरिश्चंद्र जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा है चौंतीस, कौन जो है रसा उपनाम से उर्दू में कविता करते थे? रसा उपनाम से बताना है कौन उर्दू में कविताएं करते थे। मैथिली शरण गुप्त, भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र, प्रेमघन या फिर प्रताप नारायण मिश्र। ये क्वेश्चन नंबर चौंतीस यहाँ पर पूछा गया है और चौंतीस में आप सभी का सही आंसर क्या होगा?
रसा उपनाम से उर्दू में कविताएं लिखा करती थी कौन? तो विकल्प नंबर आपका दो सही आंसर है भारतेंदु हरिश्चंद्र। आपका बी वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। हिंदी नई चाल में ढली, तो ये किसने कहा था? ये कथन तो बहुत ही महत्वपूर्ण कथन यहाँ पर पूछा गया है, बताइए। नंद दुलारी वाजपेयी, अमीर खुसरो, डॉक्टर नगेंद्र या फिर भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र। हिंदी नई चाल में ढली ये किनका कथन माना जाता है? और आप सभी लोग बता रहे हैं कि ये कथन माना जाता है पैंतीस में किनका? भारतेंदु जी का ये कथन माना जाता है। डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर चार। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है कि ज्वारी और ख्वारी <coughs> जो नाटक हैं ये किन के नाटक माने जाते हैं? छत्तीस में आपको चयन करना है बालमुकुंद गुप्त के, बालकृष्ण भट्ट के, प्रताप नारायण मिश्र के या फिर हरिऔध जी के। ज्वारी और ख्वारी ये नाटक माने जाते हैं, किन के माने जाते हैं? कमेंट में सभी लोग बताइएगा। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है छत्तीस में विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर। ज्वारी का भी क्या होता है? प्रताप होता है, प्रताप से प्रताप नारायण मिश्र आपका सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, प्रताप नारायण मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। जो विकल्प नंबर सी है वह आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हिंदी प्रदीप पत्र के संपादक कौन थे? संपादक आपसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चौबीस में पूछा गया है। सैंतीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, सैंतीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और यहाँ पर आपका सही आंसर है भारतेंदु, बालकृष्ण भट्ट, श्रीधर पाठक या फिर अज्ञेय। बताइए हिंदी प्रदीप जो है ये पत्र था, इसके संपादक कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का सही आंसर है बालकृष्ण भट्ट आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। विकल्प नंबर बी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है बालकृष्ण भट्ट, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे पूछा है आयु क्रम की दृष्टि से भारतेंदु मंडल के सबसे वरिष्ठ सदस्य कौन थे? अड़तीस में आपको चयन करना है, सबसे वरिष्ठ बताना है। बालकृष्ण भट्ट थे, बालमुकुंद गुप्त थे, राधाचरण गोस्वामी थे, प्रेमघन थे। तो क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, अड़तीस में आपको चयन करना है। तो अड़तीस में आप सभी का सही आंसर आ रहा है, क्या आ रहा है सही आंसर? विकल्प नंबर आपका एक सही आंसर है बालकृष्ण भट्ट जो थे ये आयु क्रम की दृष्टि से भारतेंदु मंडल के सबसे वरिष्ठ सदस्य माने जाते हैं। कौन? बालकृष्ण भट्ट। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जन्म आपके लिए बताना, इनका जन्म कब हुआ था और अब भी आपके लिए बताया था, बताइएगा। उनतालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है।
और उनतालीस में आप सभी का क्या होगा सही आंसर। लाइक अवश्य कर लीजिएगा सभी लोग, बहुत सारे लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया है, लाइक करते जाइएगा। भारतेंदु मंडल सॉरी भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जन्म कब हुआ था, किस वर्ष हुआ था? 1850 ईस्वी में। 1850 में इनका जन्म हुआ था, 1885 में इनका निधन हो गया था भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र जी का। अगला क्वेश्चन है, चालीसवां क्वेश्चन है कि आधुनिक हिंदी साहित्य का आरंभ वर्ष कौन सा माना जाता है? आधुनिक हिंदी साहित्य का पूछा है, 1900 ईस्वी है, हाँ, या फिर 1920, 1936, 1950। तो क्वेश्चन नंबर 40 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा 40 का विकल्प नंबर जो डी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर? डी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर है 40 में। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर 4 आप सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है, सभी का सही आंसर आ रहा है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि भारतेंदु युग को पुनर्जागरण काल के इन्होंने कहा। देखिएगा जो भारतेंदु युग अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग नामकरण किए हैं, तो किसी ने पुनर्जागरण काल भी कहा है, किन्होंने कहा है? नंद दुलारे वाजपेयी ने, आचार्य शुक्ल ने, डॉक्टर नगेंद्र ने, डॉक्टर महेंद्र कुमार ने। तो इकतालीस में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर आपका सी जो है वह आपका सही आंसर है, सी यानी कि डॉक्टर नगेंद्र ने। इन्होंने कहा है पुनर्जागरण काल भारतेंदु युग को डॉक्टर नगेंद्र ने माना है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन देखिए, बुड घोषणा पत्र किस वर्ष प्रकाशित हुआ था? क्वेश्चन नंबर बयालीस में बताना है। बयालीस में आप सभी का क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा सभी लोग, और लाइक शेयर अवश्य कर, करते जाइएगा सभी लोग जिन्होंने अभी तक लाइक शेयर नहीं किया है। बहुत सारे लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है। और आपको बताना है कि बुड घोषणा पत्र जो है किस वर्ष प्रकाशित हुआ था। तो बयालीस में बहुत सारे लोग बी बता रहे हैं कि उन्नीस सौ चौवन में। कब? उन्नीस सौ चौवन में। तो बी वाला विकल्प आपका, सॉरी उन्नीस सौ नहीं अठारह सौ चौवन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अठारह सौ चौवन में ये प्रकाशित हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, तैतालीसवां क्वेश्चन है, संवाद कौमुदी पत्रिका के प्रकाशन में महत्वपूर्ण योगदान था। किनका था? राजा राममोहन राय का था, जुगल किशोर शुक्ल का था, भारतेंदु का था, या महावीर प्रसाद सॉरी महादेवी वर्मा का था? संजू जी क्या होगा सही आंसर? आस्था कुमारी जी चयन कीजिएगा सभी लोग कि संवाद कौमुदी पत्रिका के प्रकाशन में महत्वपूर्ण योगदान इनमें से किनका था? तो तैतालीस में आप सभी का सही आंसर आ रहा है विकल्प नंबर एक यानी कि राजा राम मोहन राय जी का। किनका? राजा राम मोहन राय जो थे इनका महत्वपूर्ण योगदान था संवाद कौमुदी पत्रिका के प्रकाशन में। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। हिंदी का प्रथम दैनिक समाचार पत्र, देखिएगा आपसे यहाँ पर क्या पूछा है, दैनिक समाचार पत्र पूछा है। उदंत मार्तंड था या फिर समाचार सुधा वर्षण था या संवाद कुमुदी थी, कुमुदी था या फिर सदादर्श था। क्वेश्चन नंबर 44 में आपके लिए चयन करना है और 44 में आप सभी का सही आंसर है हिंदी का प्रथम दैनिक समाचार पत्र कौन सा था। 44 में आपका सही आंसर है समाचार सुधा वर्षण। कौन सा था? समाचार सुधा वर्षण था। विकल्प नंबर बी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, समाचार सुधा वर्षण। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस वायसराय ने 1799 ईस्वी में प्रेस की स्वतंत्रता समाप्त कर दी थी? किन्होंने कर दी थी? लॉर्ड वेलेजली ने या फिर लॉर्ड हार्डिंग ने, लॉर्ड मिंटो ने, लॉर्ड क्लाइव ने? क्वेश्चन नंबर आपका 45 यहाँ पर पूछा गया है, किस वायसराय, भाई वायसराय आपके लिए चयन करना है, कौन थे जिन्होंने 1799 में प्रेस की स्वतंत्रता को समाप्त कर दी था? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है 45 में विकल्प नंबर 1 यानी कि लॉर्ड वेलेजली ने। लॉर्ड वेलेजली आपका विकल्प नंबर ए वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? ये तो सभी से बन जाएगा, विवेकानंद ने, दयानंद सरस्वती ने, राजा राम मोहन राय ने या फिर केशव चंद्र सेन ने। 46 में चयन कीजिएगा, 46 में चयन करना है ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो आप सभी का यहाँ पर 46 में सही आंसर आ रहा है कि ब्रह्म समाज की स्थापना की थी किन्होंने, तो आपका सही आंसर है राजा राम मोहन राय ने। किन्होंने? राजा राम मोहन राय जो थी इन्होंने ही ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। विकल्प नंबर 3 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 47 आपसे पूछा गया है, आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती जी ने किस वर्ष की थी? देखिए अब तो ये तो पता चल गया कि आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने की। कब की थी? उन्नीस सौ, अठारह सौ सड़सठ में, अठारह सौ पचास में, उन्नीस सौ दो में। बताइए, चयन कीजिएगा सभी लोग, सभी के कमेंट यहाँ पर देखते जा रहे हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, सैंतालीसवां क्वेश्चन है और सैंतालीस में आपका यहाँ पर सही आंसर बी होगा। सही आंसर अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में दयानंद सरस्वती जी ने आर्य समाज की स्थापना की थी अठारह सौ सड़सठ में। बी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। अखिल भारतीय संगीत परिषद की स्थापना किस वर्ष हुई? अखिल भारतीय संगीत परिषद जो है इसकी स्थापना किस वर्ष हुई थी? 48 में आपको चयन करना है, तो 48 में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर बताइए, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है और आप सभी का सही आंसर आ रहा है।
बताइएगा, चयन कीजिएगा, चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। अखिल भारतीय संगीत परिषद की स्थापना किस वर्ष हुई? तो आप सभी का यहाँ पर क्या है सही आंसर? 1919 आपका सही आंसर होगा। 1919 मुंबई महाराष्ट्र में जो है इसकी स्थापना हुई थी। डी वाला विकल्प यहाँ पर लगाइएगा सही आंसर, विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर होगा। उनचासवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, देखिएगा स्वतंत्र गुप्त जी, बिल्कुल उनचास में आपसे पूछा है स्वतंत्रता से पूर्व भारतीय संगीत के पुनरुद्धार में सबसे महत्वपूर्ण योगदान किसका रहा? सबसे महत्वपूर्ण पूछा गया विष्णु नारायण भातखंडे, रवि शर्मा या फिर गिरीश कर्नाड या फिर गग, गगनेंद्र ठाकुर का, किन का रहा है ये आपसे उनचास में पूछा गया है। क्या होगा सही आंसर? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा चयन कीजिएगा, स्टेटस बाय are R G चयन करिएगा। उनचास में आपसे पूछा स्वतंत्रता से पूर्व बताना है कि भारतीय संगीत के पुनरुद्धार में सबसे महत्वपूर्ण योगदान अगर किसी का रहा है तो वह थे विष्णु नारायण भातखंडे। आपका विकल्प नंबर एक जो है वह आप सभी का सही आंसर होगा। नवजागरण का सर्वाधिक प्रभाव किस साहित्य पर पड़ा? पचास में आपको चयन करना है, वह साहित्य कौन सा था? ब्रज साहित्य, बंगला साहित्य, अवधी साहित्य या फिर खड़ी बोली साहित्य। तो क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा। चार विकल्प दिए गए हैं। पचासवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और पचास में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। नवजागरण का सर्वाधिक प्रभाव बताना है किस साहित्य पर पड़ा, तो पचास में आपका क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा। और बंगला साहित्य आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर जिन्होंने भी चयन किया है बी, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो आपका यहाँ पर सही आंसर यहाँ पर होगा, विकल्प नंबर बी। नवजागरण का सर्वाधिक प्रभाव किस साहित्य पर पड़ा ये पूछा गया है, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है बंग, बंगला साहित्य यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा है रवि शर्मा का नाम किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ था। इक्यावनवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, इक्यावन में आपके लिए चयन करना है। बताइएगा साहित्य, संगीत, चित्रकला, नृत्यकला, कौन सा विकल्प आपका सही आंसर यहाँ पर लगा दिया जाए, बताइए सभी लोग। रवि शर्मा का नाम किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ था, इक्यावन में चयन करना है और इक्यावन में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर आपका सी सही आंसर है। चित्रकला आपका सही आंसर होगा। चित्रकला आपका सही आंसर होगा। जिन्होंने विकल्प नंबर तीन चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा बावनवा क्वेश्चन है कि ईश्वर मर गया घोषणा किस पाश्चात्य विद्वान की थी, बताइए। बावन में बताना है रूसो, प्लेटो, अरस्तु या फिर नीत्शे। बावन में आपको चयन करना है ईश्वर मर, मर गया घोषणा किस, किस पाश्चात्य विद्वान की थी, वह पाश्चात्य विद्वान कौन थे, चयन कीजिए। श्वेता जी सभी लोग बताएंगे। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, बावनवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और बावन में आप सभी का सही आंसर आ रहा है चार, यानी कि नीत से आपका सही आंसर होगा। नीत से आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। इन्हीं जो विद्वान थे पाश्चात्य विद्वान, इन्होंने जो घोषणा की कि ईश्वर मर गया। कवि वचन सुधा मासिक पत्रिका का प्रकाशन वर्ष आपके लिए तिरपन में बताना है, क्या माना जाता है? अठारह सौ अड़सठ, अठारह सौ तेईस, अठारह सौ छब्बीस, उन्नीस सौ ईस्वी। तिरपन में चयन कीजिएगा सही आंसर। कवि वचन सुधा मासिक पत्रिका थी, अगर पूछा जाए किस प्रकार की पत्रिका थी, मासिक पत्रिका थी, इसका प्रकाशन वर्ष आपके लिए चयन करना है तो तिरपन में आप सभी का सही आंसर है विकल्प नंबर एक, यानी कि अठारह सौ अड़सठ आपका विकल्प नंबर ये वाला जो है वह आपका यहाँ पर अठारह सौ अड़सठ सही आंसर होगा। समाचार सुधा वर्षण जो है ये कहाँ से प्रकाशित हुआ? समाचार सुधा वर्षण चौवन में आपको चयन करना है, बताइएगा आगरा से, दिल्ली से, कलकत्ता से या फिर कानपुर से। लाइक अभी भी बहुत सारे लोगों ने नहीं किया है, वीडियो को जल्दी से लाइक अवश्य कर लेंगे एक बार। और क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है चौवन, समाचार सुधा वर्षण कहाँ से प्रकाशित हुआ? तो चौवन में आप सभी का सही आंसर है ये प्रकाशित हुआ कहाँ से? कलकत्ता से। कलकत्ता आपका यहाँ पर विकल्प नंबर जो सी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, हिंदी का प्रथम पत्र उदंत मार्तंड बताना है, किनका माना जाता, ये कैसा था, मतलब ये दैनिक था, साप्ताहिक था, मासिक था, पाक्षिक था, किस प्रकार का माना जाता है? चयन कीजिएगा सभी लोग। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, चयन कीजिए सभी लोग। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और बिल्कुल सही आंसर आ रहा है आप सभी लोगों का यहाँ पर कि ये था किस प्रकार का पत्र था, ये माना जाता था अपना मासिक, मासिक यहाँ पर बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। किस प्रकार का पत्र था ये पूछा गया है। मासिक था, पाक्षिक था, साप्ताहिक था, किस प्रकार था, दैनिक था। पचपन में आपको चयन करना है और पचपन में आप सभी का सही आंसर क्या होगा चयन कीजिए। हिंदी का प्रथम पत्र उदंत मार्तंड किस प्रकार का पत्र था? और आप सभी का यहाँ पर साप्ताहिक बिल्कुल सही आंसर आ रहा है, बी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है साप्ताहिक बिल्कुल सही, साप्ताहिक आपका सही आंसर है। हमारो उत्तम भारत देश ये पंक्ति किसकी मानी जाती है? क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर छप्पन पूछा गया है, छप्पन में आपको चयन करना है, क्या होगा सही आंसर बताइए, चयन कीजिएगा। हमारो उत्तम भारत देश ये पंक्ति है किनकी? राधाचरण गोस्वामी, राधा कृष्ण दास, बालमुकुंद गुप्त या फिर भारतेंदु। छप्पन में आपको चयन करना है, तो छप्पन में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। ये जो है राधाचरण गोस्वामी जो थे उन्हीं का, सॉरी उन्हीं की ये पंक्ति मानी जाती है। हमारो उत्तम भारत देश, हमारो उत्तम भारत देश जहाँ पर राधा है, हमारो उत्तम भारत देश जहाँ पर राधा है, तो राधा से राधा चरण गोस्वामी आपका सही आंसर होगा। धन्य भूमि भारत सब रत्नन की उपजावनी, ये किसकी पंक्ति मानी जाती है? क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया संतावन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा है। श्रीधर पाठक, हरिऔध, प्रेमघन, रत्नाकर किन की पंक्ति मानी जाती है? लवली जी, अनिल जी, रामेंद्र जी। धन्य भूमि भारत सब रत्नन की उपजावनी, ये पंक्ति मानी जाती है किनकी? संतावन में अपन ने कई बार पढ़ी है ये पंक्ति। विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है। प्रेमघन की ये पंक्ति मानी जाती है। धन्य भूमि भारत, धन्य जो है भारत की भूमि है जिससे सभी लोग प्रेम करते हैं, तो प्रेम से प्रेमघन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। प्रेमघन आपका सही आंसर होगा। धन्य भारत, धन्य भूमि भारत की, यानी कि जो भारत की भूमि बहुत ही धन्य है जिससे जो है सब प्रेम करते हैं और सबसे जो है प्रेम करती है भारत की भूमि, तो प्रेम से प्रेमघन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया, इस प्रकार के महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर थे आज की क्लास में। तो सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। सभी लोग लाइक शेयर अवश्य कर लेंगे। इसी तरह से रोज जुड़िएगा, वीडियो को लाइक शेयर अवश्य कर लेंगे और इसी तरह से आपको जुड़ना है और ये रोज अपनी क्लास होती है सभी के लिए, तो लाइक शेयर अवश्य करके जाना है। जिन्होंने अभी तक लाइक शेयर नहीं किया है लाइक शेयर अवश्य कर लेंगे सभी लोग। बहुत सारे लोग लाइक नहीं करते हैं।
आज के वीडियो में बस इतना ही। सुनैना जी, टमाटर जी, सरिता जी, कंचन जी, सुरेश जी, दीपक जी, कल्पना जी, अनंत जी, रिता जी, विजय लक्ष्मी जी, अपर्णा जी, प्रियंका उपाध्याय जी, दीपक पवार जी, प्रमोद जी, अर्चना शुक्ला जी, आस्था जी, गोलू जी, विशाल जी, राखी जी, हर्षिता जी, अनीता जी, अनिल जी और हाँ अनिल जी, मंजू जी, श्वेता जी और प्रीति पुरोहित जी, गुड्डी जी और संध्या जी, सभी के लिए इसी तरह से जुड़े रहना है। प्रमोद जी, अंशिका जी, कल्पना जी, Kanchan ji, status by R R ji, Shiv Mohan ji, Vijay Lakshmi ji, Sanju ji, Madhu Sonkar ji, Abhishek ji, Anant Kumar ji, Tanu ji, Sandhya ji, Sunaina ji, Deepak ji, हाँ और स्वतंत्र गुप्त जी, गोलू जी, अभिषेक सरोज जी, संजू जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। विजय लक्ष्मी जी, रिता जी, अनंत जी और कल्पना जी, सुरेश मौर्य जी और सुनैना जी, सरिता जी, सभी लोग, कंचन जी, विशाल जी, अंजू जी, आस्था जी, रिता जी, इसी तरह से जुड़े रहिएगा। पिंकी जी, तो सभी के लिए शुभरात्रि और सभी के लिए जय।